प्यारा मिट्ठू। ये घटना उस समय की है जब मैं गर्मी की छुट्टी में अपनी नानी के घर गया था। वहाँ गाँव के हरे भरे वातावरण ने मेरा मन मोह लिया था। पूरा दिन कैसे व्यतीत हो जाता था मुझे पता ही नहीं चलता था। एक दिन मैं नाना जी के साथ बाजार घूमने गया। वहाँ मैंने तोते बिकते हुए देखा। मैं उन्हें खरीदने की जिद करने लगा। नाना जी ने समझाया, बेटा, पक्षियों को पिंजरे में कैद करके रखना ठीक नहीं है। उन्हें भी स्वतंत्र रूप से घूमने का अधिकार है। मैं उदास मन से घर लौट आया और खाना पीना सब त्याग दिया। मेरी तो एक ही जिद थी, मुझे तोता पालना है। मेरी जिद देखकर नाना जी तोता ले आए। तोता देखकर मैं प्रसन्नता से नाच उठा। मैंने झट से उसके पिंजरे में उसके खाने के लिए हरी मिर्च, अमरूद और मूंगफली रख दिया। एक कटोरी में पानी भी भरकर रख दिया, लेकिन वह कुछ भी नहीं खा रहा था। बस सहमा सहमा सा इधर उधर देख रहा था। मैंने सोचा शायद मेरे यहाँ से चले जाने के बाद खाएगा। मैं वहाँ से हट गया और छिपकर देखने लगा, लेकिन उसने खाने की तरफ़ देखा तक नहीं। इस तरह दो दिन व्यतीत हो गए, लेकिन उसका वही हाल था। मैं उससे बातें करने की कोशिश करता। मैंने उसका नाम मिट्ठू रख दिया था। मिट्ठू मिट्ठू बुलाने पर वह सहमा हुआ सा चुपचाप मुझे देखता रहता। वह पिंजरे से बाहर निकलने के लिए छटपटाता रहता। मैंने देखा कि उसकी चोंच घायल हो गई है, क्योंकि वह अपनी चोंच पिंजरे की सलाखों पर मारता रहता। उसे देखकर मेरा मन द्रवित हो उठा। मैं अपने मन में सोचने लगा, यदि कोई मुझे इस तरह कैद कर ले तो मुझे कैसा लगेगा? अब मेरा मन बदल चुका था। मैं पिंजरे के समीप आया। मैंने स्नेह से तोते की तरफ़ देखा और पिंजरे का दरवाज़ा खोल दिया। तोता तो मानो इसी समय का इंतज़ार कर रहा था। दरवाज़ा खोलते ही कुछ बोलते हुए उड़ गया और एक पेड़ पर जा बैठा। मुझे लगा कि वह मानो कह रहा है, थैंक यू, थैंक यू. नानी ने मुझे गले से लगा लिया और बोली, बेटा, तुमने बहुत ही अच्छा काम किया है। हमें किसी को बंधन में नहीं रखना चाहिए।